durg के बीआईटी कॉलेज में विधानसभा निर्वाचन 2023 के तहत चल रही मतदान दल अधिकारियों की दो दिवसीय प्रशिक्षण का दुर्ग कलेक्टर ने जायजा लिया। साथ ही उन्होंने अधिकारियों को निर्वाचन कार्य के लिए सौंपे गए दायित्वों का निर्वहन बेहद सावधानी और गंभीरता से करने के निर्देश दिए।
आगामी विधानसभा निर्वाचन 2023 के तहत दुर्ग के बीआईटी कॉलेज में निर्वाचन कार्य के लिए नियुक्त सेक्टर अधिकारियों, पीठासीन अधिकारियों एवं मतदान दलों के चल रहे दो दिवसीय प्रशिक्षण का दुर्ग कलेक्टर पुष्पेंद्र कुमार मीणा ने जायजा लिया। उन्होंने अधिकारियों को निर्वाचन कार्य के लिए सौंपे गए दायित्वों का निर्वहन बेहद सावधानी और गंभीरता से करने के निर्देश दिए। उन्होंने कॉलेज कैंपस में सभी जगहों पर जाकर प्रशिक्षण के दौरान बताए गए दिशा निर्देशों और बारीकियों को भली भांति समझकर मशीन का संचालन और वोटिंग करने के तरीके से रूबरू होने कहा। साथ ही अधिकारियों से मतदान केंद्रों से संबंधित समस्याओं के बारे में चर्चा की। इस दौरान कलेक्टर ने प्रशिक्षणार्थियों को मतदान केंद्रों में मूलभूत सुविधा उपलब्ध कराने का आश्वासन दिया और महिला कर्मियों के लिए मतदान केंद्रों में विशेष व्यवस्था करने के निर्देश दिए। इस मौके पर दुर्ग कलेक्टर ने बताया कि इस प्रशिक्षण में कुल 2471 प्रशिक्षणार्थी शामिल हुए हैं और आज 1913 प्रशिक्षणार्थी शामिल होंगे।
हमारे आज जैसे बीआईटी कॉलेज में हम खड़े हुए हैं तो यहाँ पे लगभग सैंतालीस कमरों में ट्रेनिंग चल रही है और आज लगभग ढाई हज़ार को आज हम यहाँ ट्रेनिंग दे रहे हैं। कुल लगभग साठ, साढ़े आठ हज़ार कर्मियों की ड्यूटी इसमें है और उन्हीं की ट्रेनिंग इस दो दिन में हम लोग कंप्लीट कराएँगे। क्योंकि सत्रह नवंबर को हमारे यहाँ पर चुनाव होने वाला है तो इसके लिए लगभग साढ़े आठ हज़ार से अधिक कर्मियों की ड्यूटी हमने चुनाव की प्रक्रिया में लगाई है। उन सभी को चुनाव की पूरी प्रक्रिया समझाने के लिए, उनको हैंड्स ऑन ट्रेनिंग देने के लिए ये दो दिवस का एक ट्रेनिंग प्रोग्राम आयोजित किया जा रहा है, जिसमें उनको उनके सबके जो काम है डिटेल्ड उनको बताया जा रहा है। उसके अलावा मशीन को ईवीएम मशीन को किस तरह से चलाना है, उसमें अगर कोई समस्या आती है तो किस तरह से सॉल्व करना है, वो सारी चीज़ें उनको समझाई जा रही है। इसके अलावा बहुत ही बेसिक सी चीज़ें जैसे कब पहुंचना है, रहना है, कहाँ रहना है, खाने की व्यवस्था कैसे करनी है, चुनाव कैसे कराना है, जो चुनाव में जो समस्या आती है उनका निराकरण कैसे कराना है, और उसके बाद में फिर मशीन्स को लेके रिसीविंग सेंटर तक पहुंचना है, वो सारी चीज़ इनको आज समझाई जा रही है ताकि चुनाव की प्रक्रिया एकदम स्मूथ रहे और निर्बाध रूप से संपन्न हो पाए।
ग्रैंड ACN news के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की report.